आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी 15 ऐसे फूलों के पौधे जिसे आप जून, जुलाई, अगस्त तक आप लगा सकते हैं। तो मैं सबसे पहले जिस प्लांट के बारे में बात करने जा रही हूँ उसके बहुत सारे नाम हैं। जय, जूही, चमेली, सयाली, कुंदा, मलिका, मोगरा और जैस्मीन। जितने सारे नाम हैं उससे कई ज़्यादा वैरायटी है इसकी। इसे आप जून के महीने में लगा सकते हैं। इसे आप 10 से 12 इंच के पॉट में कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आप अगर नर्सरी में भी जाते हो ना, तो नर्सरी वाले भी पूछते हैं कौन सा मोगरा चाहिए, सिंगल पेटल चाहिए, डबल पेटल चाहिए। कुछ मोगरा की पत्तियां पतली होती है, कुछ की गोल होती है। चाहे वो कोई भी वैरायटी हो, उसकी केयर एक ही तरह से करते हैं। तो इसे आप जून के महीने में ज़रूर लगा लें। ये प्लांट इतना खूबसूरत है, इतना अच्छा है, इसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। अपराजिता या क्लिटोरिया, इसे नीलकंठ या विष्णुकांता भी कहते हैं। ये बहुत ही यूनिक प्लांट है। आपके घर में कितनी भी स्पेस हो ना, ये प्लांट होना ही चाहिए। ये एक बेल वाला पौधा है, बेल की तरह चलता है। इसकी एक यूनिक क्वालिटी ये है कि बाकी जितने भी बेल वाले पौधे हैं ना, स्पेशली फूलों वाले, उनमें थोड़ी मेहनत लगती है, फर्टिलाइज़र वगैरह बहुत ही लगता है, थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन ये अगर आपने ओके ओके भी चीज़ें की है ना, तो ये फ्लावरिंग करके ही रहेगा। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि एक धार्मिक शुभ पौधा है। दूसरी चीज़ ये है हर्बल आयुर्वेदिक प्लांट है। इसके फ्लावर की टी बनती है, जैसे आप ग्रीन टी पीते हैं ना, सेम अपराजिता टी बनती है। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसमें दो कलर्स होते हैं, वाइट और ब्लू। इसकी वैरायटी भी होती है, सिंगल पेटल होते हैं, डबल पेटल। इसे आप जून के महीने में जरूर लगाएं। ये है हिबिस्कस या चाइना रोज। इसे अड़हुल और गुड़हल के नाम से भी जानते हैं। इस तरह के फूल भी अभी लगा सकते हैं क्योंकि बरसात में इनकी कटिंग बहुत आसानी से लगती है। हमारे पास और भी वैरायटी है, मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत खूबसूरत रंग इसमें आते हैं, अलग-अलग रंगों के फूल आते हैं, बहुत खूबसूरत दिखता है। कटिंग बहुत आसानी से लगती है, बहुत मोटी कटिंग की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। छोटे आकार की कटिंग इसकी बहुत आसानी से लग जाएगी। अभी आप मंडेविल्ला फ्लावर भी ज़रूर लगाएं। ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावर है, परमानेंट इसकी बेल होती है। एक बार इसको लगा लें फिर इसमें फूल खिलता रहता है। ये समर में बेहद खूबसूरत खिलने वाले फूलों की बेल है। अगर 5 से 6 घंटे की धूप नहीं भी आती है आपके यहाँ, फिर भी इसे आप ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही खुश रहता है। इसे मॉर्निंग की धूप मिल जाए इसके लिए बहुत अच्छा है। 1-2 घंटे की धूप मिल जाए अच्छे से खिल जाती है। देख सकते हैं इसमें कितनी छोटी-छोटी कलियां आ गई है। इसे गमले में लगाने का एक फायदा है, अगर ठंड का टाइम है तो इसे ओस से, बारिश से बचा सकते हैं।
मधुमालती, इसकी खुशबू के बारे में मैं क्या ही कहूँ, इसे तो मैं सिर्फ महसूस कर सकती हूँ। आप बस इसकी खूबसूरती देखिए, बेहद शानदार है। मधुमालती के खिलने का समय भी यही है, इनकी प्रोपेगेशन का बेस्ट टाइम भी यही है। मधुमालती को लगाने के लिए बहुत मोटी डाल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ईजली इसमें रूट्स आ जाती है। रेनी सीजन में तो बहुत आसानी से रूट्स आते हैं। एक बार इसे लगाएंगे तो सालों साल बेमिसाल खूबसूरती मिलते रहेगी। अभी आप रुएलिया या चटकनी का भी पौधा लगा सकते हैं। ये फूल सफेद, नीले या बैंगनी रंग के होते हैं। इन्हें वाइल्ड पिटूनिया भी कहा जाता है। इनके फूल ट्यूब सफेद होते हैं और आकार में तकरीबन 5 सेंटीमीटर के होते हैं। ये बहुत ही भारी मात्रा में खिलते हैं और बड़ी तेजी से ग्रो हो जाते हैं। बेहतरीन ग्राउंड कवर का भी ये काम करते हैं। आप इन्हें बीज से उगा सकते हैं। भूतकेशी या यारो, इनका बॉटनिकल नाम असेलिया मिलीफोलिया है। ये फूल अनेक रंगों में मिल जाएंगे, लाल, गुलाबी, पीला, बैंगनी या सफेद, जो चाहे आप चुन लें। रंगों की यहाँ भरमार है। ये देखने में बहुत सुंदर दिखते हैं और बड़े-बड़े गुच्छों में भरमार है। आप इन्हें घर आंगन को सजाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फूल भी बीजों से ही उगते हैं।
ये देखिए, हमने zinnia का पौधा लगा लिया है। इसे भी आप अभी लगा सकते हैं। इसमें कुछ दिन में फ्लावरिंग होगी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। ये है zinnia के खूबसूरत फूल। इसकी भी केयर करना बहुत आसान है। इसे आप जून के महीने में लगा सकते हैं। ये 5 से 10 इंच के गमले में आसानी से लग जाएगा और इसमें आपको कलर्स की बहुत सारी वैरायटीज मिल जाएगी। ये लूनिया है। ये पौधे 5 इंच के गमले में भी चल जाएंगे और 10 इंच के गमले में भी। और इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी आती है। रोज़ाना नाजुक फूल खिलते हैं जो दिन भर में ही मुरझा जाते हैं। बहुत सारी कलर की वैरायटीज़ मिल जाएगी आपको। और ये पत्ते भी एडिबल होते हैं। इनकी प्रोपेगेशन आसान होती है। इनको कटिंग से लगाया जा सकता है। जस्ट ये कटिंग आपने तोड़ी, आप इसे किसी भी गमले में अगर प्लांट करेंगे तो ये लग जाएगा। बस इनको लगाना इतना ही आसान होगा, ये नया पौधा बन जाएगा। इसकी कटिंग से आप बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं और इसमें अलग-अलग रंगों के फूल भी आपको मिल जाएंगे। ये देखिए लूनिया के खूबसूरत फूल। इसको आप हमेशा धूप में रखें। जितनी ज़्यादा इन पौधों को धूप मिलेगी उतने ही ज़्यादा इनमें खूबसूरत फूल आएंगे। ये शेड में बिल्कुल नहीं चलता है और ये ओवर वाटरिंग से गलने लगता है। इस बात का हमेशा ख्याल रखें।